और वहीं मुंबई पुलिस की छवि लगातार कुछ पुलिस अधिकारियों की वजह से खराब होती जा रही है। और वहीं कुछ भ्रष्ट पुलिस अधिकारी खुलेआम हफ्ता वसूली भी कर रहे हैं। और वहीं मुंबई में कुछ जोन के DCP बड़े पैमाने पर वसूली का रैकेट भी चला रहे हैं और आगे भी कई DCP अधिकारियों पर मामले दर्ज हो सकते हैं। और वहीं मुंबई पुलिस द्वारा वसूली के आरोपी DCP सौरभ त्रिपाठी अभी फरार बताए गए हैं और ये मामला अंगाड़िया लोगों से जुड़ा है। और वहीं एलटी मार्ग पुलिस स्टेशन में तीन पुलिसकर्मियों ने अंगाड़िया को गलत तरीके से हिरासत में रखकर वसूली ली। और वहीं एलटी मार्ग जोन दो के अंतर्गत आता है, जिसके DCP सौरभ त्रिपाठी थे। और कुछ हफ्ते पहले सौरभ त्रिपाठी का जनहित का हवाला देते हुए तबादला भी कर दिया गया था। और इस केस की जांच क्राइम ब्रांच ने की और केस में तीन पुलिस वाले गिरफ्तार हुए और अब DCP सौरभ त्रिपाठी पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। और वहीं गिरफ्तारी के डर से त्रिपाठी फरार हो चुके हैं। और मामले में गिरफ्तार पुलिस अधिकारी ओम वांगते की पुलिस कस्टडी खत्म होने के बाद उसे कोर्ट में पेश किया और अदालत ने उसे 19 मार्च तक क्राइम ब्रांच की कस्टडी में भेज दिया। और मामला दर्ज होने के बाद मुंबई पुलिस ने तीनों आरोपी पुलिस अधिकारियों को निलंबित भी कर दिया। और वहीं पुलिस ने यह भी बताया कि पुलिस अधिकारी ओम ने पूछताछ में DCP सौरभ त्रिपाठी का नाम लिया और वहीं सौरभ ने अंगाड़िया से पैसे वसूलने को कहा था, जिसके बाद सौरभ त्रिपाठी के खिलाफ भी मामला दर्ज किया गया। और इस मामले की जांच मुंबई क्राइम ब्रांच की सीआईयू की टीम कर रही है। वहीं मुंबई क्राइम ब्रांच ने तीन पुलिस अधिकारियों को गिरफ्तार भी किया। और वहीं आपको बता दें कि पुलिस निरीक्षक नितिन कदम और उप निरीक्षक समाधान जामदाड़े और ओम वांगते को गिरफ्तार किया गया। और वहीं वांगते दक्षिण मुंबई के मुंबा देवी इलाके में स्थित अंगाड़िया से कथित रूप से वसूली करते थे। और वहीं मुंबई क्राइम ब्रांच ने अब तक 10 से ज्यादा अंगाड़िया का बयान भी दर्ज किया और अब पुलिस अब ये पता लगाने में जुट गई है कि आखिर इन आरोपियों ने लोगों को कितने लोगों से वसूली की और वसूली में क्या और कोई अधिकारी भी जुड़े हुए हैं और इसकी भी अभी क्राइम ब्रांच जांच कर रही है।